कोरोना का असर अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ पर हुआ है तो वो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर और साथ ही साथ नौकरी और सैलरी दोनों ही चीज़ें सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई है। लेकिन अब आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि नया साल आपके लिए खुशियां लेकर आ रहा है। वो इसलिए खास करके अगर हम Bihar की बात करें तो Bihar में 2.5 लाख नौकरियां दी जाएगी और वो भी सरकारी। अब इसको लेकर Bihar सरकार की ओर से तमाम जो रिक्त पद हैं अलग-अलग विभागों में उनकी जानकारी, उनका ब्यौरा जुटाया जा रहा है, जिसके बाद बहाली की प्रक्रिया शीघ्र ही आरंभ कर दी जाएगी। इसके अलावा कौन-कौन से विभाग में नौकरियां निकाली जाएंगी, कहां-कहां कौन से पदों पर रिक्त बहाली है, वो सारी जानकारी हम आपको देते हैं। नई सरकार में नौकरियों की भरमार होगी। Bihar में अस्थायी, नियोजित और संविदा आधारित पदों पर लाखों की संख्या में नौकरी मिलने वाली है। कई पदों पर बहाली की प्रक्रिया जारी है जो नए साल में पूरी कर ली जाएगी। इसके लिए सरकार के विभागों और कार्यालयों में रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। नई सरकार के शपथ ग्रहण के साथ ही अधिकारियों को रिक्तियां जुटाने का टास्क सौंपा गया था। संभावना है कि विभिन्न श्रेणी के हजारों रिक्त पदों पर बहाली होगी। राज्य सरकार अस्थायी नौकरियां देने के अलावा नियोजित और संविदा आधारित पदों पर बहाली की तैयारी में है। माना जा रहा है कि वर्ष 2021 में राज्य सरकार के अधीन 2.5 लाख से ज्यादा नौकरियां मिलेंगी। फिलहाल करीब 2 लाख पदों पर बहाली की प्रक्रिया जारी है। इनमें सिर्फ शिक्षा विभाग में ही सहायक प्राध्यापक शिक्षक के 1.5 लाख से ज्यादा पद हैं जिन पर नियुक्तियां होनी हैं। गृह विभाग के अधीन दरोगा, सार्जेंट, सहायक जेल अधीक्षक, सिपाही के हजारों पदों पर बहाली भी अंतिम चरण में है। इसके अलावा दारोगा और सिपाही के 10,000 से ज्यादा पदों के लिए आवेदन लिए जा चुके हैं। जल्द ही प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। पंचायती राज, स्वास्थ्य, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, परिवहन, नगर विकास एवं आवास, वन पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन विभाग के अधीन बहाली हो रही है। इनमें इंजीनियरिंग व पॉलिटेक्निक कॉलेजों में शिक्षक और गैर शैक्षणिक पद पर भी नियुक्तियां शामिल हैं। पंचायती राज विभाग के अधीन ऑडिटर, प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी, लेखापाल और तकनीकी सहायक के पदों पर बहाली होनी है। बीपीएससी और Bihar में एसएससी द्वारा भी 3000 से ज्यादा पदों पर बहाली की प्रक्रिया फिलहाल चल रही है। तो ये कहा जा सकता है कि नया साल नौकरियों की भरमार लेकर आ रहा है, नौकरियों की बरसात Bihar में होगी। अब ऐसे में आप भी चूके ना, जो भी डिटेल्स हमने आपको इस वीडियो में दी है, आपको सारे उन विभागों की जानकारी दी कि कहां-कहां पर रिक्त पद की बहाली की जा रही है और किन विभागों में आप नौकरी पा सकते हैं। इसलिए आप सचेत रहें, सतर्क रहें। जब भी फॉर्म आए, जो भी पोर्टल पर हमने आपको डिटेल्स दी है उस पर जाकर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।